नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand बंदी की वजह से एक हज़ार करोड़ का व्यवसाय प्रभावित। छात्रों के द्वारा बुलाए गए Jharkhand बंद के कारण व्यावसायिक कार्यों पर खासा प्रभाव पड़ा है। Jharkhand चैम्बर ऑफ कॉमर्स में बंदी के कारण करीब एक हज़ार करोड़ के नुकसान की संभावना जताई है। Jharkhand बंद की वजह से व्यावसायिक कार्य खासा प्रभावित हुआ है। छोटे मोटे सब्जी दुकान चलाने वाले से लेकर बड़े बड़े उद्यमियों के कारोबार प्रभावित हुए। वहीं Jharkhand चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने Jharkhand बंदी से राज्य में 800 से लेकर 1000 करोड़ के व्यवसाय प्रभावित होने का अनुमान लगाया है। बता दें, Jharkhand चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अध्यक्ष किशोर मंत्री ने हाल के दिनों में बुलाई जा रहे बंद पर नाराजगी जताई है। कहा है कि इससे सबसे ज़्यादा प्रभाव व्यावसायिक गतिविधियों पर पड़ता है। स्कूल में बंद हो जाती है, जिसे छात्र को होने वाली क्षति का आकलन नहीं किया जा सकता। इसी तरह से व्यावसायिक गतिविधियाँ खासा प्रभावित होती है। बंदी से एक बार फिर राज्य में व्यावसायिक कारोबार को प्रभावित किया गया। वहीं ईद का समय है, बाजार में व्यावसायिक कारोबार काफ़ी उत्साह के साथ होता है, मगर इससे ठीक पहले बुलाई गई बंदी की वजह से छोटे मोटे दुकानदार से लेकर बड़े दुकानदारों को काफ़ी क्षति उठानी पड़ी है। मौसम विभाग का हीट वेव अलर्ट जारी। Jharkhand में इन दिनों भीषण गर्मी पड़ रही है। राज्य के अधिकतर जिलों का तापमान 40 डिग्री सेल्सियस को पार हो गया है। वहीं मौसम विभाग के अनुसार फिलहाल लोगों को गर्मी से राहत मिलने की उम्मीद नहीं है। मौसम केंद्र Ranchi ने 20 अप्रैल के लिए कई जिलों में येलो अलर्ट जारी किया है। बता दें, Jharkhand में गर्मी और गर्म हवा के थपेड़े के कारण जनजीवन प्रभावित है। राज्य के ज़्यादातर जिलों में अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस के पार चला गया है। गर्मी के कारण लोगों का घरों से बाहर निकलना मुश्किल हो गया है। वहीं पिछले 24 घंटे में सबसे अधिक तापमान 44.9 डिग्री सेल्सियस गोड्डा का रिकॉर्ड किया गया। वहीं पिछले 24 घंटे में Ranchi का अधिकतम तापमान 40.2 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। Jharkhand बंद का असर, 30 समर्थक पुलिस हिरासत में। Jharkhand बंद का Ranchi में मिला जुला असर देखा गया। Ranchi में किसी भी तरह की स्थिति से निपटने के लिए भारी संख्या में सुरक्षा बलों की तैनाती की गई। इसके अलावा Ranchi में 30 से ज़्यादा बंद समर्थकों को हिरासत में लिया गया। बता दें, छात्र संगठनों के Jharkhand बंद का Ranchi में मिला जुला असर देखने को मिला। विधि व्यवस्था को सामान्य बनाए रखने के लिए खुद किशोर कौशल ने खुद मोर्चा संभाल रखा है। वहीं अल्बर्ट एका चौक पर पहुंचे सीनियर एसपी किशोर कौशल ने कहा है कि अभी तक स्थिति सामान्य है। विधि व्यवस्था को बनाए रखने के लिए बड़ी संख्या में पुलिस बल और अधिकारियों की तैनाती की गई है। वहीं बड़ी संख्या में दंडाधिकारी भी जगह जगह पर तैनात हैं। Jharkhand बंद की वजह से Ranchi के ज़्यादातर स्कूल रहे बंद। Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन ने साठ चालीस नियोजन नीति को वापस कर Jharkhand हित में नियोजन नीति लागू करने की मांग को लेकर 19 अप्रैल को संपूर्ण Jharkhand बंद बुलाया है। इसे देखते हुए शहर के सभी प्रमुख स्कूलों के प्रबंध ने संस्थान बंद रखने की घोषणा कर दी।
जबकि Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की ग्यारहवीं बोर्ड समेत विश्वविद्यालय की परीक्षाएं स्थगित कर दी गई है। बता दें डीएसपीएमयू में 19 अप्रैल को होने वाली यूजी सेमेस्टर फाइव और पीजी सेमेस्टर थ्री की परीक्षा भी स्थगित कर दी गई। ये परीक्षाएं अब 24 अप्रैल को होगी। वहीं बीएयू में सब्जेक्ट मैटर स्पेशलिस्ट का 18 अप्रैल को होने वाला इंटरव्यू भी स्थगित कर दिया गया। इसके अलावा एग्रोमेंट ऑब्जर्वर की नियुक्ति के लिए 24 अप्रैल को होने वाला इंटरव्यू भी स्थगित कर दिया गया है। इससे पहले छात्रों ने बंद की पूर्व संध्या पर मशाल जुलूस निकाला था। Jharkhand में राशन डीलर की चोरी रोकने की पहल, ग्रीन कार्डधारियों को अब पैकेट में मिलेगा अनाज। खाद्य आपूर्ति विभाग राशन डीलरों की चोरी रोकने के लिए ग्रीन कार्डधारियों को पाँच किलो के पैकेट में अनाज उपलब्ध कराएगा। इसको लेकर प्रक्रिया पूरी कर ली गई है। ग्रीन कार्डधारियों को पाँच माह के बकाया अनाज का भुगतान भी किया जाएगा। एफसीआई की ओर से अनाज देने से इनकार कर देने की वजह से ग्रीन कार्डधारियों को नवंबर 2022 से अनाज नहीं मिल पा रहा था। सरकार की ओर से अब टेंडर निकाल कर चावल की खरीदारी कर ली गई है। सरकार चौंतीस रुपये की दर से चावल की खरीदारी कर रही है। बता दें, पैकेट व ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट की वजह से एक किलो चावल की लागत छत्तीस से अड़तीस रुपये पड़ रही है। वहीं वर्तमान में राज्य में ग्रीन कार्ड लाभुकों की संख्या पंद्रह लाख चौंतीस हज़ार है। सरकार की ओर से इसके बीच प्रति माह लगभग पचहत्तर लाख किलो चावल का वितरण किया जाना है। ऐसे में सरकार को प्रति माह ग्रीन कार्डधारियों को चावल देने में लगभग 28 करोड़ रुपए खर्च होंगे। साठ चालीस नाई चलेगा, विदेशी पर्यटकों ने लगाए नारे। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की नई नियोजन नीति के खिलाफ छात्रों ने मोर्चा खोल रखा है। छात्रों ने अपने आंदोलन को एक कदम और आगे बढ़ाते हुए बुधवार को Jharkhand बंद का आह्वान किया था। छात्रों का यह बंद राज्य के अधिकांश जिलों में सफल रहा। झारखंडियों ने छात्रों के इस बंद को भरपूर समर्थन दिया है। बंद की सफलता का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि अधिकतर जिले में सड़कें वीरान दिखी। बंद के कारण पूरे राज्य में यातायात पूरी तरीके से ठप रहा। इसके अलावा दुकानें, व्यापारिक प्रतिष्ठान, यहां तक कि अधिकतर स्कूल और कॉलेज भी बंद रहे। हालांकि इस दौरान राहत की बात यह रही कि आपात सेवाओं पर किसी तरह की रोक नहीं लगाई गई। वहीं बंद को लेकर राज्य के लोग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अलग अलग जगहों की फोटो और तस्वीर शेयर कर रहे हैं। कहीं से वीरान सड़कों की फोटो आई तो कहीं प्रदर्शनकारी छात्रों की फोटो और वीडियो वायरल हुई है। फिल्म अभिनेत्री ने cm Hemant सोरेन से की मुलाकात। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से बुधवार को राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता फिल्म निर्माता और फिल्म अभिनेत्री नीतू चंद्रा ने शिष्टाचार मुलाकात की। इस मुलाकात में उन्होंने राज्य में फिल्म इंडस्ट्रीज के विकास की संभावनाओं पर विचार विमर्श किया। उन्होंने फिल्मों के माध्यम से Jharkhand के स्थानीय और क्षेत्रीय भाषाओं को आगे बढ़ाने और यहाँ के खूबसूरत लोकेशन पर फिल्मों की शूटिंग और स्थानीय कलाकारों को बेहतर प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराने की दिशा में कार्य करने की इच्छा जताई।
उन्होंने मुख्यमंत्री से कहा है कि Jharkhand में फिल्मों के जरिए जहां के अलग अलग व्यवसायों को प्रमोट करने की काफ़ी संभावनाएं हैं, वह इस क्षेत्र में पूरा सहयोग करने को तैयार है। मुख्यमंत्री को नीतू चंद्रा ने बताया है कि नितिन एन चंद्रा के साथ मिलकर पिछले बारह वर्षों से Jharkhand बिहार की पृष्ठभूमि पर और यहां के अलग अलग लोकेशन पर फिल्म बनाते आ रहे हैं। राज्यपाल और सत्तारूढ़ गठबंधन के बीच तकरार के आसार। ओबीसी समेत अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति का आरक्षण बढ़ाए जाने संबंधी विधेयक राजभवन से लौटाए जाने के बाद सरगर्मी बढ़ गई। इससे सत्तारूढ़ गठबंधन और राजभवन के बीच नए सिरे से तकरार बढ़ने के आसार बन रहे हैं। बता दें, विधेयक वापसी के बाद बुधवार को कांग्रेस ने सीधे राजभवन को निशाने पर लिया है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने आरोप लगाया है कि राजभवन का दुरुपयोग हो रहा है, इससे बचा जाना चाहिए। राजभवन को राजनीति का केंद्र बिल्कुल नहीं बनाना चाहिए। कांग्रेस नेता का कहना है कि अन्य राज्यों में भी 50 प्रतिशत से अधिक आरक्षण लागू है तो Jharkhand में इस पर आपत्ति समझ से परे है। राज्यपाल ने बेवजह विधेयक को लौटा दिया है। सब जोनल कमांडर समेत दो नक्सलियों ने किया आत्मसमर्पण। Jharkhand सरकार के आत्मसमर्पण नीति से प्रभावित होकर प्रतिबंधित संगठन भाकपा माओवादी का सब जोनल कमांडर और पाँच लाख का इनामी संतू भुइयां उर्फ संतोष भुइयां और नक्सली कमांडर राजेश ठाकुर ने बुधवार को आत्मसमर्पण कर दिया। इस मौके पर पुलिस महानिरीक्षक राजकुमार लकड़ा, उपायुक्त अंजनी डोड्डे, अन्य पदाधिकारी उपस्थित थे। सब जोनल संतू भुइयां पलामू के नौडीहा बाजार का रहने वाला है, वहीं राजेश ठाकुर नवा बाजार थाने के तुकबेरा का रहने वाला है। चाईबासा में दिखा बंद का व्यापक असर। साठ चालीस के फॉर्मूले पर नियोजन नीति, आरक्षण रोस्टर, सरकारी संस्थाओं में डीएलएड की पढ़ाई को बंद किए जाने के खिलाफ एवं खतियान के आधार पर नियोजन नीति निर्धारित करने की मांग को लेकर Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन द्वारा पूर्व में निर्धारित तीन दिवसीय महाआंदोलन का समर्थन करते हुए कोल्हान छात्र संघ के बैनर तले जुलूस निकालकर पश्चिमी सिंहभूम बंद की अपील की गई। इस दौरान स्वास्थ्य संबंधी आकस्मिक सुविधाओं को छोड़कर सभी शैक्षणिक संस्थान, स्कूल, कॉलेज, विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी करने वाले संस्थान, विभिन्न प्रतिष्ठान, उद्योग आदि बंद रहे। Jharkhand बंद का dumka में भी दिखा व्यापक असर। सरकार की नियोजन नीति के विरोध में बुधवार को बुलाए गए Jharkhand बंद का dumka में भी व्यापक असर देखने को मिला। सुबह आठ से दोपहर चार बजे पूरी राजधानी थम सी गई। दुकानों में ताला लटक रहा, वहीं छोटे से बड़े प्रतिष्ठान बंद रहे। बंद के कारण बसों के साथ मालवाहक वाहनों की आवाजाही पूरी तरह से बंद रही। बस स्टैंड में सन्नाटा पसरा रहा। निजी से लेकर सरकारी विद्यालय बंद रहे। चार बजे के बाद दुकान आदि खोलना शुरू हुई। वहीं बंदी का दुकानदारों ने खुलकर समर्थन किया है। हालांकि दवा दुकानों पर किसी तरह की पाबंदी नहीं थी। बता दें, सुबह आठ बजे से बंद का असर देखना शुरू हो गया। सबसे पहले छात्र समन्वय समिति के सदस्य श्याम देव हेम्ब्रम, राजीव बास्की और राजेंद्र मुर्मू के नेतृत्व में लाठी डंडे से लैस छात्रों की श्री अमड़ा चौक में जाम किया गया।
राज्यपाल से मिले बीजेपी नेता जमशेदपुर मामले की सीबीआई जांच की मांग। जमशेदपुर स्थित कदमा के शास्त्री नगर मामले को लेकर भारतीय जनता पार्टी का एक प्रतिनिधिमंडल पूर्व प्रदेश अध्यक्ष दिनेशानंद गोस्वामी के नेतृत्व में राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन से भेंट किया। इस दौरान ज्ञापन सौंपते हुए इस मामले की जांच सीबीआई या हाई कोर्ट के न्यायाधीश से कराने की मांग की। साथ ही सभी निर्दोष भाजपा एवं विहिप कार्यकर्ताओं को रिहा कराने का आग्रह किया है। बता दें, राज्यपाल को सौंपे ज्ञापन में कहा गया है कि 9 अप्रैल 2023 को जमशेदपुर स्थित कदमा के शास्त्री नगर में उपद्रवी तत्वों द्वारा हिंसा फैलाते हुए पथराव और आगजनी की गई थी। इस पथराव में कई पुलिसकर्मी भी घायल हुए थे। नियोजन नीति के खिलाफ देवघर में भी बंद का दिखा असर। Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन छात्र संगठन के आह्वान पर तीन दिवसीय महाआंदोलन के तीसरे दिन Jharkhand बंदी को लेकर देवघर के छात्र सड़क पर उतरे। नियोजन नीति साठ चालीस के खिलाफ छात्रों ने Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन के बैनर तले बाजार बंद कराया। छात्र नेता चंदन वर्मा के नेतृत्व में छात्रों ने बैनर पोस्ट के साथ सरकार के खिलाफ नारेबाजी की और नियोजन की इस नीति के विरोध में प्रदर्शन किया। बाजार में छात्र संगठनों के घुसते ही व्यवसायियों ने दुकान व प्रतिष्ठान बंद कर दिए हैं। घूस लेते लावालौंग थाने के दो पुलिसकर्मियों का वीडियो वायरल, दोनों सस्पेंड। चतरा जिला अंतर्गत लावालौंग थाना के एएसआई नागेश्वर पंडित और मुंशी द्वारा समझौता कॉपी देने के नाम पर रिश्वत लेने का वीडियो वायरल हुआ है। दोनों पुलिसकर्मियों का घूस लेते वीडियो वायरल होते ही पुलिस अधिकारी हरकत में आए। तत्काल इसकी सूचना डीजीपी, डीआईजी और एसपी को दी गई। सिमरिया एसडीपीओ अशोक कुमार प्रियदर्शनी ने इस मामले की जांच की। इसके बाद एसपी राकेश रंजन ने दोनों पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया है। जानकारी के अनुसार पलामू के पांकी थाना क्षेत्र के भारी गांव निवासी सूरज कुमार रवि ने 17 अप्रैल 2023 को लावालौंग थाना में बहन के साथ मारपीट से संबंधित आवेदन दिया था। मनरेगा में गड़बड़ी मामले में देवघर के करौ बीडीओ पर गिरी गाज। देवघर जिला अंतर्गत करौ प्रखंड की कई पंचायतों में लगातार मनरेगा में हुई गड़बड़ी सामने आ रही है। राज्य स्तरीय टीम ने जांच में करौ प्रखंड की गड़बड़िया व नगादरी पंचायत में मनरेगा में बड़ी गड़बड़ियां पाई थी, जिसके बाद ग्रामीण विकास विभाग के संयुक्त सचिव शैल कुमार कुजूर के निर्देश पर डीडीसी ने करौ बीडीओ कुलदीप कुमार समेत एई और जेई को शोकॉज किया है। सामाजिक कार्यकर्ता कुमार विनोद की शिकायत पर राज्य स्तरीय जांच टीम ने चार माह पहले इन दोनों पंचायतों में स्थल जांच की थी। जांच में कुआं निर्माण समेत पशु शेड समेत मनरेगा की अन्य योजना में गड़बड़ियां पाई गई थी। सेना जमीन घोटाला मामले में गिरफ्तार आरोपियों से पाँच दिन और पूछताछ करेगी ईडी। सेना जमीन घोटाला मामले में गिरफ्तार सभी सात आरोपियों से ईडी और पाँच दिनों तक पूछताछ करेगी। चार दिनों की ईडी की रिमांड की अवधि पूरी होने पर सभी सात आरोपियों को ईडी की विशेष अदालत में पेश किया गया।
इसी दौरान ईडी ने आवेदन देकर दोबारा से रिमांड की मांग की। उस आवेदन पर ही अदालत ने ईडी को बड़गाई अंचल के सीआई और छह जमीन कारोबारियों के पाँच दिनों की रिमांड की स्वीकृति दे दी है। अब ऐसे में ईडी के अधिकारी उनसे सेना जमीन के अवैध खरीद बिक्री मामले में और पूछताछ करेंगे और मामले के तहत जानने की कोशिश करेंगे। नियोजन नीति को लेकर Jharkhand में होती रही सियासत, बंद पर राजनीति। Jharkhand के छात्र नियोजन नीति को लेकर उग्र और आंदोलनरत हैं। साठ चालीस नए चलतों का नारा बुलंद किया है। इस माध्यम से सरकार को स्पष्ट संदेश देना चाहते हैं कि वे इस बार किसी भी तरह का समझौता नहीं करना चाहते। बता दें, Jharkhand में नियोजन नीति को लेकर सियासत होता रहा है। एक बार फिर यह मुद्दा गरमाया हुआ है। छात्रों के Jharkhand बंद पर राजनीतिक दलों की अलग अलग राय है। हर बार की तरह विपक्ष सत्ता पक्ष को इसके लिए जिम्मेदार ठहराने में लगा है। Jharkhand में नियोजन नीति सियासत का केंद्र बिंदु में रहा है। राज्य गठन के बाद से इस पर जारी सियासत आज भी जारी है। हर बार छात्र सड़कों पर उतरते हैं। सदन से लेकर सड़क तक में नियोजन नीति का मुद्दा छाया रहता है। आजसू की न्याय मार्च यात्रा का समापन Ranchi में 30 अप्रैल को। राज्य सरकार की नीतियों के खिलाफ आजसू के नेता और कार्यकर्ता 30 अप्रैल को राजधानी Ranchi की सड़कों पर उतरेंगे। पार्टी द्वारा चलाए जा रहे न्याय मार्च यात्रा कार्यक्रम के तहत प्रदेश स्तरीय इस कार्यक्रम में राज्य भर से बड़ी संख्या में आजसू कार्यकर्ता भाग लेंगे। इस संबंध में आजसू प्रमुख सुदेश कुमार महतो ने बुधवार को प्रदेश कार्यालय में विधानसभा प्रभारियों की बैठक में इसका ऐलान किया है। बैठक में सभी विधानसभा प्रभारियों को प्रदेश स्तरीय न्याय मार्च कार्यक्रम में अधिक से अधिक संख्या में कार्यकर्ताओं को राजधानी Ranchi में लाने की जिम्मेदारी दी गई। बता दें, नियोजन नीति के साथ साथ राज्य में व्याप्त भ्रष्टाचार, प्रशासनिक कुप्रबंधन और गिरती कानून व्यवस्था जैसे मुद्दे पर आजसू पार्टी न्याय मार्च निकालकर सरकार के खिलाफ इन दिनों आंदोलन कर रही है। झामुमो कांग्रेस ने साठ चालीस अनुपात में बांट ली बोर्ड निगम की सीटें। Jharkhand में बोर्ड निगम की सीट को लेकर महागठबंधन में मनमुटाव दिख रहा है। Jharkhand मुक्ति मोर्चा तथा कांग्रेस के आला नेताओं के बीच इस पर बातचीत होने के बाद साठ चालीस अनुपात में सीट बांटने पर सहमति बनाई गई। वहीं राजद इससे खुद को ठगा हुआ महसूस कर रहा है। राजद के प्रदेश प्रभारी ने कहा है कि कोई क्या बात कर रहा, उससे उन्हें कुछ लेना देना नहीं, उन्हें उनका हक चाहिए। महागठबंधन में रहने के बावजूद झामुमो और कांग्रेस के नेता ने राजद के वार्ता करना भी जरूरत नहीं समझा। इतना ही नहीं, राज्य में खाली पड़े बोर्ड निगम और आयोग को झामुमो तथा कांग्रेस ने क्रमशः साठ चालीस में बांट लिया है। कोडरमा डीसी ने पेड़ों में बांधा रक्षा सूत्र। डीसी आदित्य रंजन एवं वन प्रमंडल पदाधिकारी सूरज कुमार सिंह ने डोमचांच प्रखंड के शेर सिंघा और कोडरमा प्रखंड के खैरीडीह गांव का भ्रमण किया। गांव में वन रक्षा बंधन महोत्सव मनाया गया, जहां डीसी व वन प्रमंडल पदाधिकारी ने ग्रामीणों के साथ मिलकर पेड़ों की रक्षा के लिए पेड़ों में रक्षा सूत्र बांधा। डीसी ने ग्रामीणों को वन एवं वन जीव जंतुओं की रक्षा के लिए प्रेरित किया गया और ग्रामीणों ने शपथ लेते हुए यह घोषणा किया है कि आज से जंगल बचाने के लिए हर संभव प्रयास करेंगे। डीसी ने वन रक्षा बंधन कार्यक्रम के दौरान ग्रामीणों के साथ बैठक की। डीसी ने कहा है कि ग्रामीणों के संकल्प के बाद निश्चित तौर पर इन जंगलों को सुरक्षित और संरक्षित किया जाएगा। धनबाद में मिले कोरोना के आठ नए मरीज। बुधवार 19 अप्रैल को धनबाद में कोरोना संक्रमित आठ मरीज पाए गए हैं। अब जिले में संक्रमित मरीजों की कुल संख्या ग्यारह हो गई है। पूर्व में पाए गए तीन मरीजों को सदर अस्पताल आइसोलेशन वार्ड में रखा गया है। बताया गया है कि छह धनबाद जिला के हैं, जिसमें धोवाटाड़, गांधीनगर, हीरापुर, मनईटाड़, धया, गोविंदपुर के एक एक हैं। इसके अलावा जामताड़ा के एक व साहेबगंज के एक हैं, जो सदर अस्पताल के एएनएम ट्रेनिंग सेंटर में पढ़ाई करने वाली छात्रा हैं। सभी की जांच रैपिड एंटीजन किट से की गई थी। Civil surgeon doctor Alok Vishwakarma ने बताया है कि सभी को आइसोलेशन वार्ड में भर्ती कराने की तैयारी की जा रही है। गृह रक्षा वाहिनी और अग्निशमन सेवा विभाग के डीजी एडीजी ने cm Hemant को लगाया बैच। कांके रोड Ranchi स्थित मुख्यमंत्री आवासीय कार्यालय में बुधवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से गृह रक्षा वाहिनी एवं अग्निशमन सेवा विभाग के डीजी अनिल पलटा और एडीजी सुमन गुप्ता ने मुलाकात की। इस दौरान डीजी और एडीजी ने सीएम को अग्निशमन सेवा सप्ताह का बैच लगाया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने उन्हें अग्निशमन सेवा सप्ताह की शुभकामनाएं दी। मौके पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अग्निशमन सेवा विभाग के कार्यों की अद्यतन जानकारी ली और अग्निकांडों से बचाव के तरीके के लिए आम लोगों को जागरूक करने पर बल दिया है। गिरिडीह के तेरह लाख बच्चों को दी जाएगी कृमि की दवा। राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस के मौके पर गुरुवार 20 अप्रैल को जिले के स्कूलों और आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चों को कृमि की दवा दी जाएगी। Civil surgeon doctor SP Mishra ने बुधवार को कार्यालय कक्ष में आयोजित प्रेस वार्ता में जानकारी दी है। उन्होंने बताया है कि 20 अप्रैल को स्कूल व आंगनबाड़ी केंद्र में और 25 अप्रैल को माप अप राउंड के तहत छुट्टे बच्चों को एल्बेंडाजोल की गोली खिलाई जाएगी। सीएस ने बताया है कि जिले में एक से उन्नीस साल आयु वर्ग के कुल तेरह लाख चौंतीस हज़ार तीन सौ उनसठ बच्चों को गोली खिलाने का लक्ष्य रखा गया है। cm Hemant ने कहा, जगन्नाथ दा के 1932 का सपना पूरा करेंगे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि 1932 का विषय अभी खत्म नहीं हुआ है, यह जिंदा है और जगन्नाथ दा की सोच के अनुरूप इसे आगे बढ़ाएंगे, उनका सपना पूरा करेंगे। मुख्यमंत्री मंगलवार को दिवंगत शिक्षा मंत्री जगन्नाथ महतो के श्राद्ध कर्म में भाग लेने चंद्रपुरा प्रखंड के आलार्गो गांव स्थित उनके आवास पर पहुंचे थे। बता दें, मुख्यमंत्री ने कहा, जगन्नाथ दा के नहीं रहने के कारण परिवार के ऊपर दुखों का जो पहाड़ टूटा है, उससे कहीं ज़्यादा हमारी पार्टी और संगठन के लिए तकलीफदेह घटना है। उनकी जगह कोई नहीं ले सकता, लेकिन यह जरूर है और यह संभव भी है कि उनकी सोच और उनके विचारों को कैसे जिंदा रखा जाए। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने स्वर्गीय महतो की पत्नी बेबी देवी व पुत्र अखिलेश महतो उर्फ राजू से मुलाकात कर उन्हें ढांढस बढ़ाया।
Ranchi से 50 से अधिक छात्र पुलिस हिरासत में। Ranchi में 50 से 60 बंद समर्थकों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है, जिसमें Jharkhand state student union Ranchi के छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो, मनोज यादव, योगेश भारती, ओम प्रकाश महतो, शुक्ला जी, पप्पू कुमार समेत कई लोग शामिल हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.